टीवी सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है आज से नहीं कई दिनों से लोगों के दिलों पर रास करता है। अब इस ड्रामे में कई नए ट्विस्ट देखने को मिलेंगे। सीरियल में अभीरा और अर्मान के बीच नस्दीकिया बढ़ने लगेंगे। जिस वज़े से रूही परिशान हो जाएंगे। समरेधी शुकला और शहजाद धामी स्टारर सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है इन दिनों धेर सारा ड्रामा देखने को मिल रहा है। इस शो में अक्षरा और अभिमन्यू का ट्रैक खत्म हो गया कहानी अभीरा और अर्मान पर चल रही है जिसमें रूही का लव ट्राइंगल है। अभीरा के कमरे में ले जाती है वो अभीरा को कंगन देने का भाना बनाती है लेकिन रोहित मना कर देता है। कि बाते हो रही हैं इस द्वरान अर्मान हनिमून पर जाने से मना कर देते हैं और अभीरा भी उसकी बात पर राजी हो जाती है तबी वहाँ पर फूफा सा आ जाते हैं जो रोई पर आग की तरह फट जाते हैं फूफा सा रोई पर चिलाते हुए बोलते हैं कि उसके बीनानू यानि मनीश कोईंका की वज़े से उसके हाथ से केस निकल गया इस मौके पर दादी सा मामले को शांत करवा देती हैं इसके बाद रोई और अभीरा अपने पतियों के लिए लंच लेकर ओफिस जाती हैं ये रिष्टा क्या कहलाता है मैं आगे देखने को मिलेगा कि घर में अर्मान अभीरा और रोई रोई रोईत की शादी का रिसेप्शन रखा जाता है इस मौके पर रोई साडी के पलू को स्टेपल से रोखने की कोशिश करती है और फिर वो अर्मान की मदर मांती है तबी दोनों की अचानक से टक्कर हो जाती है और गलती से अर्मान अभीरा को किस कर देता है जिस वज़े से दोनों एक दूसरे को देख नहीं पाते इसके बाद अभीरा साड़ी खोल कर अपना पहाड़ी आउटपिट पहन कर अर्मान के साथ नीचे चली जाती है लेकिन दादीसा को अभीरा के कपड़े जरा भी पसंद नहीं आते तो ये था ये रिष्टा क्या कहलाता से लेकर का अपडेट इस खबर में इतना ही आपको इस खबर की डीटेल्स कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर लिग बताए